दुनिया में सबसे जादा इलेक्ट्रोनिक कच्रा यानि के E कच्रा पैदा करने वाले शिर्ष पांच देशों में भारत का नाम भी शुमार है इसके अलावा इस सूची में चीन, अमेरिका, जापान और जर्मनी शामिल हैं भारत में तकरीबन 20 लाग टन सालाना E कच्रा पैदा होता है और कुल 4,38,085 टन कच्रा सालाना रिसाइकल किया जाता है E कच्रे में आम तोर पर फेके हुए कंप्यूटर मॉनिटर, मदर बोर्ड, कैथोड रेट यूब, प्रिंटेट सकिट बोर्ड, मोबाई फोन, चार्जर, कॉम्पैक्ट डिस्क, हेटफोन के साथ ही LCD या प्लाजमा टीवी, एर कंडिशनर और रेफ्रिजरेटर जैसी चीज अध्यान के मुताबिक, E कच्रे की वैश्विक मात्रा 2016 में 4.47 करोड टन से बढ़कर, 2020 तक इसके 5.52 करोड टन होने की संभावना है, 2016 में पैदा हुए कुल E कच्रे का सिर्फ 20 प्रतिशत यानि के 89 लाग टन ही पुन रूप से एकत्र और रिसाइकल किया गया है, जबकि 6 E कच्रे का कोई रेकॉर्ड भी नहीं है, अध्यान में बताया गया है कि दुनिया भर में उत्पन E कच्रे की मात्रा 3.15 फिसदी की दर से बढ़ने की उम्मीद है, E कच्रे में मौजूद सभी कच्चे माल का 2016 में कुल मुल्य लगभग 61.05 अरब डॉलर है, प्रमुख मारिज्य एवम उद्योग मंडल, SOCHEM और National Economic Council द्वारा जारी रिपोर्ट के मताबिक भारत में E कच्रे में सार्वाधिक योगदान महरास्ट का है, यहां 19.08 प्रतीशत E कच्रा निकलता है, यह राज्य सिर्फ 47.810 तन कच्रे को सालाना रिसाइकल कर दुबारा प्रयोग के लाइक बनाता है, E कच्रे में तमिलनाडू का योगदान 13 प्रतीशत है और वो 52.437 तन कच्रे को रिसाइकल करता है, इसी प्रकार तर 30 तंग कचरे को रिसाइकल करता है देश के इकचरे में पस्चिम बंगाल का 9.8 प्रतिशत दिल्ली 9.5 प्रतिशत करणाटक 8.9 प्रतिशत गुजरात 8.8 प्रतिशत और मध्यपर्देश 7.6 प्रतिशत योगदान है अध्यान में कहा गया है कि असुरक्षित यी कचरे को रिसाइकल करने के दोरान उच्छित रासायनों और प्रदूशकों के संपर्क में आने से तंत्रिका तंत्र, रक्त प्रनाली, गुर्दे और मस्तिश्क के विकार, श्वसन संबंधी विकार, त्वचा विकार, गले में फेपणों का कैंसर, दिल, यकृत को नुकसान पहुचता है। इस रिपोर्ट के अनुसार करनाटक जैसे राज्यों में 57 रिसाइकलिंग इकाईयां हैं, जिनकी प्रसंसक्रण छमता लगभग 44,620 टन है। वही महरास्ट में ऐसी 32 इकाईयां हैं, जो 47,810 टन इकचरे को प उत्तरपरदेश में 86,130 टन को प्रसंसकरण करने के लिए 22 इकाईयां हैं और हर्याना में 49,981 टन के एकचरे के प्रसंसकरण के लिए 16 इकाईयां हैं, तमिलनाडू में 52,437 मिट्रिक टन प्रतीवर्ष रिसाइकलिंग करने के लिए 14 इकाईयां हैं, जबकि गुजरात में 12 इकाईयां है और उसकी प्रसंसकरण छमता 37,262 मिट्रिक टन है जब कि राजस्थान की 10 इकाईया 68,670 मिट्रिक टन प्रती वर्ष इकचड़े को प्रसंसकरण कर सकती हैं वही तेलंगाना में 11,800 मिट्रिक टन के इकचड़े के प्रसंसकरण के लिए 4 इकाईयां हैं दुखत बात ये है कि भारत के कुल इकचड़े का केवल 5 परसंट ही खराब बुनियादी धाचे और कानून के चलते रिसाइकल हो पाता है जिसका सीधा प्रभाव पर्यावरण में अपरिवर्तनी अच्छती और उद्योग में काम करने वाले लोगों को इस्वास्त पर पढ़ता है इकचरे का 95 परसंट असंगठित छेतर और इस बाजार के स्क्रैब डीलरों द्वारा प्रबंधन किया जाता है जो इसे रिसाइकल करने के बजाए उत्पादों को तोड़ कर फेंग देते हैं भारत में वर्तमान समय में इकचरे के उत्पादन होने की छमता प्रसंसकरन करन की छमता से 4.56 गुना अधिक है अधिक जनसंख्या भी इस बढ़ते हुए इकचरे का एक महत्तोपूंड कारक है इस अध्यान में ये भी बताया गया है कि जैसे जैसे भारत के लोग अमीर बनते जाते हैं और अधिक इलेक्ट्रोनिक सामान और उपकरण पर व्याय करते हैं कुल इक चरा सामगरी में कंप्यूटर के उपकरण लगभग 70 प्रतिशत दूर संचार उपकरण का 12 प्रतिशत विद्धुत संचरन उपकरण 8 प्रतिशत चिकित्सा उपकरण 7 प्रतिशत और बाकी घरेलू सामान का योगदान 4 प्रतिशत है